को तो कोई कोई पता है, इसको हिस्ट्री से भी कंपेयर कर देता है, उसमें मार्क्स आ जाते हैं। बच्चों और कैसा चल रहा है? उम्मीद है सारे अच्छे होंगे। तो अब तो आपके फरवरी सेशन के जेईई मेन के एग्जाम हो चुके हैं। इससे हमें दो हिंट लगता है। एक तो हमें टेंशन नहीं लेना था क्योंकि ये अभी मार्च, अप्रैल और मई में भी आएगा। दूसरा ये है कि हमें एक्चुअल पेपर को देख के ये आइडिया लगता है कि हमारा लेवल और बताए गए सर का लेवल यदि मिसमैच हो रहा था तो उसको, इस गैप को हमें फिल करना है, ठीक है। क्योंकि जनरली मैथमेटिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है, आप हमेशा देखोगे 4 दिन पेपर हुए हैं, चाहे 23 या 24 या 25 या 26, आप चारों दिन एग्जामिनेशन सेंटर के बाहर जो भी कुछ इंटरव्यू वाले होते हैं उनसे स्टूडेंट्स रिएक्शन जो लिया गया, on an average single statement है, मैथमेटिक्स ने डुबा दिया। मैथमेटिक्स वाज लेंदी, मैथमेटिक्स बहुत हार्ड था, कैलकुलेटिव था, ये ऑन एन एवरेज एक कॉमन स्टेटमेंट है। और ये बच्चों इस साल नहीं हुआ है, ये पिछले 15 साल से यही चल रहा है, है ना। जब से जेईई मेन शुरू हुआ है ना 2002 से, ऑन एन एवरेज इन 20 साल से, 19 साल ही हुए हैं, हर साल यही स्टेटमेंट सुनने को मिलता है। जो बच्चे तैयारी करते हैं उनको भी ये पता होना चाहिए कि तीनों का मार्क्स इक्वल है फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स में, लेकिन वेटेज या क्वेश्चन को सोल्व करने का स्टाइल ये सारे अलग अलग है। आप किसी एक सब्जेक्ट को दूसरे सब्जेक्ट के साथ कंपेयर नहीं कर सकते। जैसे बच्चे बोलते हैं ना कि केमिस्ट्री आसान आया, हर साल आसान आता है बच्चों, फिजिक्स किसी में लेंदी किसी में आसान है, हर साल यही होता है। लेकिन मैथ्स तो हर साल लेंदी, क्योंकि 30 क्वेश्चन, इस बार तो ऑप्शनल 5 एक्स्ट्रा थे, 30 क्वेश्चंस या 25 क्वेश्चन इन 1 आवर बहुत ही इम्पॉसिबल अटेम्प्ट है आपको पूरा अटेम्प्ट करने के लिए। उसके लिए आपको फर्स्ट थिंग तो बाकी सब्जेक्ट से टाइम निकालना होगा, ये आपकी प्रैक्टिस होनी चाहिए। और हम बार बार बच्चों सारे बैचेज में, चाहे आपके प्रयास बैच हो या आपके जेई क्रैश कोर्स है, आज ये लेक्चर दोनों जगह जाएगा क्योंकि हमने as per students demand topic आगे बढ़ाने का डिसीजन मंडे से लिया है। तो आज हम क्या करेंगे, जो इन चार मतलब पारी में जेईई मेन हुए हैं उनमें जो application of derivative, limit continuity, differentiability या relation and function, basically differential calculus के जो जो क्वेश्चन आए हैं उन क्वेश्चन को यहां पर डील करेंगे विथ सम रिवीजन टाइप, ठीक है, क्योंकि ये दोनों बैच में हो चुका है, आपका रिवीजन भी हो जाएगा। याद रहेगा बच्चों, आपको हमेशा क्या ध्यान देना है, mathematics is the mathematics, do not compare with it.
Physics as well as chemistry. भाई कंपेयर को तो कोई कोई पता है, इसको हिस्ट्री से भी कंपेयर कर देता है, उसमें मार्क्स आ जाते हैं, है ना। इकोनॉमिक्स से भी कंपेयर कर लेता है, आर्ट्स से भी कंपेयर कर लेता है। तो कंपेयर नाम की ऐसी चीज़ ये सब्जेक्ट वाइज नहीं होनी चाहिए, आपको इसमें ज़्यादा फाइट करनी होगी यदि स्कोर करना चाहते हो तो। फिर कुछ बच्चे पूछ रहे थे हमसे हमेशा ऑन एन एवरेज बैच में भी कि सर आप केवल जेईई मेन लेवल का पढ़ाओ, आपको पेपर कोई भी पेपर दिए होंगे या बाकी पेपर तो देखे होंगे उसके वीडियो सोल्यूशन, या हमने भी एक दो किए हैं, लेकिन वो उतने ऑथेंटिक नहीं थे कि एज it is यही क्वेश्चन था या थोड़े से, ये भी उतने ऑथेंटिक नहीं है बच्चों। जब एनटीए वाले क्वेश्चन डाल देंगे वो हम उसका वीडियो सोल्यूशन बना के सारे दिन का आपके सामने ले आएंगे, वो फिर से होगा, ठीक है, वो ऑफिशियल होगा बेसिकली। तो इसमें हमें क्या ध्यान देना है, आपने अटेम्प्ट किए या बाकी अटेम्प्ट के क्वेश्चंस देखे, आपको अंदाजा लग जाना चाहिए कि मैथमेटिक्स का लेवल जेईई मेन और 2020 के जेईई एडवांस का भी पेपर आप उसको गौर से देखना, मैथमेटिक्स का 2019 का देखना, 2018 का देखना, प्रीवियस ईयर तो मिल ही जाएंगे। कंपेयर करो, उसको कंपेयर करो, आपको ना डिफरेंसेज 15 से 20% दिखेंगे। हमने हमेशा क्लास में बोला था बच्चों, हमेशा, यही तो हमारा एक्सपीरियंस है 20 साल से कि जेईई मेन का मैथमेटिक्स और जेईई एडवांस का मैथमेटिक्स के डिफरेंस में हाँ टाइम टेकिंग बहुत हो सकता है, लेकिन level wise difference not more than 20% है बच्चों। आपको पेपर देने के बाद या बाकी का वीडियो सोल्यूशन देखने के बाद 100% इसका अंदाजा लग जाना चाहिए, तो आप उसके हिसाब से कोशिश करो। दूसरी चीज हमने हमेशा ये बोली कि जेईई एडवांस के सिंगल चॉइस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो, वो आपका as it is JEE main में आ सकता है। आया हुआ है बच्चों, बहुत सारे क्वेश्चन आए हुए हैं। हर पेपर के 30 क्वेश्चन में 6-7 क्वेश्चन तो डायरेक्ट है, 5-6 क्वेश्चन इनडायरेक्ट है, यानी कंसेप्ट वही है, थोड़ा सा डेटा चेंज किया गया है, ठीक है। तो अब हम आज का लेक्चर जो है कहां से शुरू करेंगे, question asked in JEE main February session, ठीक है। जो भी डिफरेंशियल कैलकुलस के हैं, चूंकि अब सारे क्वेश्चन तो एक ही लेक्चर में नहीं हो सकते, ऐसे ही हम इंटीग्रल कैलकुलस के लिए लेके आएंगे, ऐसे ही अलजेब्रा को दो पार्ट में ब्रेक करके आएंगे, ऐसे ही कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री को दो पार्ट में ब्रेक करके आएंगे, और ट्रिगोनोमेट्री तो सिंगल पार्ट में ही आ जाएगा। वेक्टर 3D probability भी टॉपिक वाइज हम अलग अलग करके लाएंगे, क्योंकि क्वेश्चन तो बहुत